नमस्कार, स्वागत है आपका इस चैनल डिड यू नो क्या आप जानते थे के ऊपर। आज से हम लोग बेसिक economics जो हर तरह के एग्ज़ाम प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करेगा, उसकी शुरुआत करेंगे। अभी के एग्ज़ाम पैटर्न्स को आप देखें तो पता चलेगा कि क्वेश्चंस जो हैं सो बेसिक economics के ऊपर ही बने हुए होते हैं। आप करंट अफेयर्स पढ़ें या कुछ और, बिना बेसिक नॉलेज के उसको प्रॉपरली ग्रास्प करना बेहद मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये जो बेसिक economics आप सीखेंगे, इसके ऊपर आप जो पढ़ेंगे, आपके लिए वो इजी टू अंडरस्टैंड बन जाएगा। तो आइए ये फर्स्ट क्लास हम economics क्या है और एक दो डेफिनेशन बाय इम्पॉर्टेंट इकोनॉमिस्ट्स यानी अर्थशास्त्रियों के द्वारा जो दिया गया है उसके बारे में जानते हैं। So let's start. The early economists defined economics as the science of wealth. शुरुआत के जो अर्थशास्त्री थे उन्होंने economics को धन संचित करने का विज्ञान बताया था। Economics was regarded as the science which studied the production and consumption of wealth. तो अर्थशास्त्र एक ऐसा विज्ञान है जो धन कैसे उत्सर्जित होगा और किस तरह उसकी खपत होगी इसकी व्याख्या करता है। Adam Smith, for example, considered his magnum opus to be an inquiry into the nature and causes of wealth of nations. उदाहरण के तौर पर समझें तो एडम स्मिथ के अनुसार इनका सबसे बेहतरीन कार्य है द वेल्थ ऑफ नेशंस। इनको फादर ऑफ economics भी कहा जाता है, यानी economics के पिता। But as per modern definition, in J M Keynes terms, economics is defined as the study of the administration of scarce resources and the determinants of income and employment. पर आज के हिसाब से अगर हम समझें तो जे एम कीन्स के अनुसार अर्थशास्त्र की व्याख्या करें तो ये सीमित संसाधन, लोगों के आय और रोजगार का अध्ययन करता है। तो आज के लिए इतना ही। इसी प्रकार हम आपके लिए economics के वीडियोस लाते रहेंगे जो आपको economics आसानी से समझने में बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो अगर आपको मेरा काम अच्छा लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में इसे अधिक से अधिक शेयर करिए। धन्यवाद।